विक्रांत भाई बिजी हो क्या?
नहीं नहीं बोल।
यार एक सवाल था मेरा।
क्या चीज़ का?
यार कि Dubai में जो है ना इंटरव्यू कैसे देते हैं यार?
हम्म। मुँह से देते हैं और किससे देते हैं?
वो तो बात सही है मतलब कुछ और चीज़ भी होती है क्या इंटरव्यू में?
नहीं, इंटरव्यू से तुम क्या समझते हो? इंटरव्यू का मतलब ये है ना जिसमें तुम अपने बारे में बताते हो, तुम कौन हो, कहाँ से हो और इधर क्या करने आए हो, तुमने इंडिया में, पाकिस्तान में, कहीं से भी तुम हो, तुमने क्या काम किया है, वही चीज़ तो बतानी होती है। हाँ, शर्त ये है कि भैया इंग्लिश में बताना पड़ता है।
मतलब पूरा सवाल भर भर के पूछते हैं कि दो तीन ही रहते हैं?
नहीं, ऐसा नहीं है। देख, मैंने अभी तक कम से कम अपनी लाइफ में Dubai के अंदर बीस पच्चीस इंटरव्यू दिए हैं। हाँ, फ़र्क रहता है भाई। जैसे कि मान ले जो इंडिया का इंटरव्यू होता है और Dubai के इंटरव्यू में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अ, वहाँ क्या होता है ना, हम लोग बेसिकली देते तो इंग्लिश में, इंडिया के अंदर भी इंग्लिश में देते हैं और इधर भी रहता है। फ़र्क ये आता है कि हम ना वहाँ पे चल जाता है, मतलब कि थोड़ा बहुत बोलते हैं कि हमें ऐसा ऐसा काम आता है। खास करके देख, अगर मैं तेरी बात करूँ, मान ले तेरा इंटरव्यू है, ठीक है ना, तो तुझे एटलीस्ट एटलीस्ट जिस काम के लिए तेरा इंटरव्यू है ना, वो काम आना चाहिए। और पता है सबसे बड़ी गलती हम लोग क्या करते हैं? सबसे बड़ी गलती, हम लोग जो सीवी बनाते हैं ना, रिज्यूम जिसको बोलते हैं रिज्यूम, उसमें हम लोग ना क्या करते हैं, दस दिरहम में किसी को बोलते हैं कि भैया हमारी सीवी बना दो। वो सीवी बनाया जाता है, वो कागज़ लेके हम लोग आ जाते हैं और अप्लाई करने लग जाते हैं, या किसी को देते हैं हाथ में, ऑनलाइन अप्लाई करते हैं। और हमें ना ये भी नहीं पता होता है कि उस सीवी में लिखा क्या है। तो बात दस रुपए की नहीं है। मैं कहता हूँ खुद से सीवी बनाओ। जब आप खुद से सीवी बनाओगे ना, तो आपको उसमें हर एक पॉइंट पता होगा। गूगल से कॉपी पेस्ट करके सीवी बनाने से अच्छा ना आपको खुद बनानी चाहिए। जब आप अपना इंटरव्यू देने जाते हैं ना, एक बात बोलूँ, बुरा मत मानना दोस्त,
बताओ भैया।
अगर आप किसी इंसान के आगे अपना नाम, अपने बारे में, आप कहाँ से हैं, आप क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को नहीं बता पा रहे हैं ना, तो मेरे हिसाब से ना आप उस नौकरी के लायक नहीं हैं। क्यों? बात चाहे अपने बारे में इंटरव्यू देना हो, चाहे इंग्लिश में हो, चाहे हिंदी में हो, सबसे पहले आपको अपने बारे में पता होना चाहिए। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम विक्की है भैया।
आप कहाँ के रहने वाले हैं?
I am from Bihar.
और आपने पढ़ाई कितनी करी है?
Tenth pass out.
आपने नौकरी कहाँ करी है?
Super Suvidha super market.
इतनी सी बात है। ये बात तो इंग्लिश में बताएगा। बहुत से लोग क्या करते हैं, घबरा जाते हैं। वो क्या करते हैं, इंटरव्यू को याद करते हैं कि ऐसे ऐसे ऐसे। याद मत करो, अपने माइंड में उन चीज़ों को रखो। एग्जाम्पल, मान ले कल मेरा इंटरव्यू है किसी सुपरमार्केट में, ठीक है? सुपरमार्केट से समझते हो ना, खाने पीने की दुकान।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
एग्जाम्पल करो, सबसे पहले एग्जाम्पल करो। देखो अगर तुम्हारा इंटरव्यू कहीं भी होगा ना, हर एक बिल्डिंग के नीचे ना एक दुकान होती है सुपर मार्केट, ठीक है ना, अपने भी नीचे है, है कि नहीं, क्विक सुपर मार्केट है।
हाँ हाँ।
सबसे पहले आप वहाँ जाओ, जब आपका इंटरव्यू होता है आप इंटरव्यू ओके करो, जब आपका वो ओरिजिनल इंटरव्यू होता है आप सीधा उस सुपर मार्केट में घुस जाओ। वहाँ आप जब दरवाजे से घूम के एग्जिट मारते हो ना, सारी चीज़ें माइंड में रखो, अच्छा ये चीज़ ये हो रही है, ये चीज़ ये हो रही है, ये चीज़ हो रही है, सब चीज़ को एज्यूम करो माइंड में, ठीक है ना। कैशियर क्या काम कर रहा है, स्टोर कीपर क्या काम कर रहा है, बूचरी वाला क्या काम कर रहा है, वेजिटेबल वाला क्या काम कर रहा है, कौन कहाँ पे एक्सपायरी चेक कर रहा है, कौन कहाँ प्राइसिंग कर रहा है, कस्टमर सर्विस कैसी है। मेन चीज़ याद रखना, ठीक है ना, रिटेल सेक्टर में अगर तुम जा रहे हो नौकरी के लिए, ये जो है ना बत्तीसी स्माइल, इसको हमेशा बरकरार रखना। ये मत सोचना कि मैं इंटरव्यू देने जाऊंगा तो वहाँ पे इंडियन आइडल की तरह मैं रोऊंगा कि मेरे परिवार में गरीबी है, मैं बहुत गरीबी से उठ के आया हूँ, ये नहीं चलता है। यहाँ भैया कस्टमर सर्विस मतलब स्माइल। घर में जितने भी दुख परेशानी है उसको साइड में रखो, चेहरे में स्माइल रखो और अपने बारे में कॉन्फिडेंटली बताओ। और किसी भी चीज़ के लिए इंटरव्यू देने जा रहे हो ना, तो कंपनी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ के जाओ। मैं बता रहा था आपको, अगर मान लो आपको एक इंटरव्यू किसी सुपर मार्केट के लिए है, सुपर मार्केट के चक्कर मारो, ये सारी चीज़ें माइंड में रखो, ठीक है। जब आपका इंटरव्यू होता है तो इस चीज़ को कन्वर्ट करो। मुझे पता है कि यार हर कोई प्रोफेशनल नहीं होता है इंग्लिश में, मेरी भी इंग्लिश इतनी खास नहीं है, बट टूटी फूटी ही सही अपने बारे में बताओ कि तुम्हें, तुमने क्या देखा। अब कई लोग सीवी बना लेते हैं सुपर मार्केट की, उनको पता ही नहीं होता है क्या है। तो अगर आप एक चक्कर ही मार के आओगे ना, तो आपके माइंड में ये सारी चीज़ें होंगी, हाँ भाई ये ये। सबसे मेन चीज़, आप लोग सीवी बनाते हैं, उसमें आपका email ID, phone number, passport, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें मेंशन होती हैं। सिंपल सी चीज़ है, बी कॉन्फिडेंट, डरो मत, सामने वाला भी इंसान है। अगर नसीब में नौकरी होगी तो पक्का मिलेगी, बस आपको थोड़ा सा एफर्ट करना है, समझे?
एक और सवाल था भैया।
पूछो।
भैया स्माइल ज़रूरी है फेस पे?
बिल्कुल, अगर मुंह लटका के मैं ये वीडियो बनाऊंगा तो शायद मेरा कोई सब्सक्राइबर वीडियो नहीं देखेगा। अगर मैं ज़िंदगी से खुद परेशान हूँ तो मैं दूसरे को क्या मोटिवेशन दूंगा दोस्त, समझे? जो दुख होते हैं ना वो अपने अंदर रखो, दुनिया के आगे हंस के जियो। किसी रेस्टोरेंट में गए, तुम बताओ, दो रेस्टोरेंट हैं, एक में आदमी मुंह लटका के बुला रहे हैं, हाँ भैया आ जाओ खा लो, एक आदमी दूसरी जगह आपके वहाँ बोल रहे हैं सर प्लीज़ मोस्ट वेलकम, आइए आज हमारा स्पेशल है चिकन हांडी, आप कहाँ जाना प्रेफर करोगे ये बताओ?
भैया स्माइल वाले के पास जाना पसंद करेंगे।
स्माइल इज़ एवरीथिंग. जब मैंने पहले नौकरी करी थी कैरी फोर में, उसमें बोलते कि स्माइल याद रखना, अगर आपको इंग्लिश भी नहीं आती है ना ढंग से, इंटरव्यू नहीं आता ना, अगर आप रिटेल सेक्टर में यानी कि मॉल में काम करने जा रहे हैं, अगर आपकी स्माइल है, आपका हंड्रेड परसेंट काम होगा। ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ ये बात।
भैया एक और सवाल था।
क्या चीज़?
भैया अगर हम कस्टमर को स्माइल से और इंटरव्यू में स्माइल से पास आउट कर जाते हैं तो ऐसा चांसेस होता है कि हमारा कुछ ऊपर प्रभाव हो या पड़े?
यानी कि आप इंटरव्यू देने के आपके स्माइल रखा है भाई, बहुत पड़ता है।
यस।
ये स्माइल बहुत ज़रूरी है। कस्टमर सर्विस मतलब स्माइल। अगर आपकी स्माइल है तगड़ी, पर ये नहीं कि बेफिजूल। थ्री इडियट्स मूवी देखी ना, आप मुस्कुरा क्यों रहे हैं, बट वो जब मुस्कुरा रहा होता है उसको वो ये भी पता होता है वो क्यों मुस्कुरा रहा है, वो खुश होता है, वो काम सीख रहे हैं। तो आप यहाँ पे काम सीखने आए हो, काम करने आए हो, आप खुशी से काम करोगे तो आपको हंड्रेड परसेंट इम्पैक्ट होगा और आपके ग्रोथ के चांस भी ना बहुत ज़्यादा होंगे।
यही पूछ रहे थे भैया कि ग्रोथिंग बढ़ती है कि नहीं बढ़ती?
हंड्रेड परसेंट बढ़ती है भाई, हंड्रेड परसेंट बढ़ती है। और है कुछ सवाल?
भैया एक लास्ट सवाल था।
क्या चीज़ है?
भैया सवाल ये है कि अगर इंटरव्यू देते देते आदमी टेंशन में आ जाता है, फिर उसकी स्माइल थोड़ी देर बाद निकलती है, तो कुछ प्रभाव पड़ता है उस व्यक्ति पे?
देखो आ, ऐसा ये कोई मतलब खेल नहीं चल रहा है, ठीक है ना। जब आपका इंटरव्यू स्टार्ट हो ना, आप अपने फ़ोन को पहले स्विच ऑफ कर दो एक घंटे पहले ही, और सारी चीज़ें भूल जाओ, बस ध्यान दो कि भाई मैंने इंटरव्यूअर से कैसे बात करनी है। भाई परेशानी आज के टाइम में हर किसी को है, करोड़ों कमाने से लेके गरीब तक के पास टेंशन है। जो वक्त होता है ना, वो मोमेंट होता है, वो अपने लिए रखो। और जो चीज़ आप सोच के गए हो कि भाई मैं ये बोलूँगा तो आपको बोलना है, बेझिझक, अगर गलत भी हो जाता है ना तो उस चीज़ को कवर करो स्माइल के साथ, और सॉरी प्लीज़ रिस्पेक्ट रखना। और एक इम्पॉर्टेंट बात बता देता हूँ दोस्त, कोई नहीं बताएगा, जब भी आप किसी ऑफिस में या मॉल में इंटरव्यू देने जाते हैं ना, जैसी आप दहलीज में यानी कि उस ऑफिस में या बिल्डिंग में कदम रखते हैं ना, आपका इंटरव्यू वहाँ से स्टार्ट हो जाता है। मुझे याद है हमारे एक सब्सक्राइबर थे, वो इंटरव्यू देने गए थे, आ, किसी एक सुपरमार्केट में गए थे, तो वो अंदर गए थे, उनका वो एक घंटे पहले पहुँच गए थे क्योंकि उनको एक घंटे पहले बुलाया था। वो ऐसे ही घूम रहे थे फिर रहे थे, तो उनसे कस्टमर ने हेल्प मांगी, तो उन्होंने उनकी हेल्प करी। उन्होंने कहा कि आप रुकिए, मैं किसी स्टाफ को बुलाता हूँ, हेल्प करी। और कसम से सिर्फ उनके इंटरव्यू में से नाम पूछा गया और उनको बोला कि आप वो बंदे थे ना, उन्होंने कहा हाँ, और काम उनका हो गया था भाई। याद रखना, बिल्डिंग में या मॉल में दहलीज में कदम रखोगे ना, उस टाइम से आपका इंटरव्यू स्टार्ट हो जाता है।
इतना ही सवाल था भैया, थैंक यू.
कोई नहीं दोस्त, जब जब आप लोगों को ज़रूरत पड़ेगी मेरी पूरी कोशिश रहेगी, और बस आप लोगों ऐसा प्यार बनाए रखना। तो दोस्तों वीडियो बना दी क्या पूरी?
हाँ।
<laughs> चलो भाई इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलता है अगले ब्लॉग में। Until then take care, good bye, जय हिंद।
जय भारत।